हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक स्टॉक से रिलेटेड जो कि पेनी स्टॉक्स है। इक्कीस रुपए का स्टॉक्स है, पंद्रह परसेंट ऊपर भागा है, सिक्सटी थ्री रुपीज इसका क्या है मार्केट कैप है। तो इस स्टॉक से रिलेटेड हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। और पेनी स्टॉक्स की डेफिनेशन एक्चुअली यही है कि जिसका मार्केट कैप कम हो और जिसका प्राइस भी कम हो, ओके, उसे ही यहाँ पर मार्केट, उसे क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं पेनी स्टॉक। और प्राइस से मैटर नहीं करता, मार्केट कैप से मैटर करता। तो फर्मेंट सिनर्जीज है क्या और एग्जैक्टली इसके पीछे का क्या रीजन है कि मैं आपके पास वीडियो बना रहा हूँ और क्या हमें इसे लेना चाहिए, बेचना चाहिए, चार्ट क्या कह रहे हैं, सब चीज से रिलेटेड एक बार बातें करेंगे। बट बिफोर दैट रिक्वेस्ट करूंगा INVESTFOREVER चैनल को SCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चैनल को SCRIBE, बेल आइकन को हिट करें। और आपको पता है हमारा एक WhatsApp group चलता है जिसका नाम है wealth creator group, okay, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। दो तरीके की सर्विस है, ओके, आप जो भी चाहेंगे वो कर सकते हैं। मिनिमम सर्विस चार्ज है वन थाउजेंड रुपीज पर मंथ, जो कि आप रेस्टोरेंट और इधर उधर जाके यहाँ पर खर्च कर देते हैं। तो इसमें या इसके थ्रू आप WhatsApp group में ऐड हो सकते हो और पैसा बना सकते हैं। देखिए ये आज का है, कल का मैंने कल मैंने वीडियोस बनाई नहीं थी, ओके, वरना कल दिखाता। तो कल इतने सारे हमारे स्टॉक्स थे जो मैंने यहाँ पर दे रखे थे, बेहतरीन परफॉर्म करके दिखाए और अच्छे खासे तरीके से भागते हुए नजर आए। आज फिर भी यहाँ पर देखें तो सेवन परसेंट अप, फ्यू डेज पहले बताया था, नाउ ट्वेंटी परसेंट अप, ओके, यहाँ पर देखिए फोर परसेंट अप, ये वाला शेयर तीन परसेंट अप, ये वाला शेयर तीन परसेंट अप, ओके। इसके अलावा देखिए जो स्टॉक्स मैं अभी बात कर रहा हूँ जिसकी Fervent Synergies, तो यहाँ देखिए yesterday I talk about Fervent, today twelve percent. तो देखिए Fervent synergy fifty percent up in a month penny stocks. तो यहाँ पर ये मैंने बहुत पहले दे रखा था, फिफ्टी परसेंट तब भाग चुका है, ओके, और फिर थोड़ा सा नीचे आया फिफ्टीन, कल दोबारा दिया और यहाँ पर देखिए एटीन परसेंट नाउ। तो यहाँ पर क्या है, ऐसे शेयर दिए जाते हैं जो कि पैनी भी होते हैं, बड़े भी होते हैं, हर तरीके के स्टॉक्स दिए जाते हैं और फिर यहाँ पर पैसे बनते हुए नजर आते हैं। ग्रुप में यहाँ पर ऐड होके ये फायदा होता हुआ नजर आता है। तो ग्रुप में ऐड हो सकते हैं, नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं। वन थाउजेंड रुपीज कोई बड़ी बात नहीं है। और कोई प्रीमियम सर्विस चाहता है कि मैं ही मैं हैंडल करूँ, मैं ही देखूँ, तो उसके लिए अलग चार्जेस है, आके बात कर लीजिए, बहुत मिनिमम चार्जेस है उसके भी। तो यहाँ पर देखिए, और ये शेयर कैसे ढूंढे जाते हैं कि यहाँ पर शेयर जैसे ही लिए भागते हुए नजर आए, तो उसके पीछे का है रीजन कोर्स। इस कोर्स को जिसने कर लिया, ओके, यहाँ पर किसी की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी। Technical basics to advance, research, fundamental सब बेसिक्स टू एडवांस कराते हैं और इसमें ऐसी ऐसी बारीकियां सिखाते हैं, स्टेजेस सिखाते हैं कि यहाँ पर जब आप शेयर लोगे तो कम भाव पे लोगे और जब बेचोगे तो अच्छे भाव पे। तो ऐसा नहीं है कि आज ले लिया, आज नीचे मिल रहा है साठ परसेंट और परसों या फिर हमने टॉप पे खरीद लिया, ऐसा नहीं। बिल्कुल ऐसे टाइम पे कि खरीदा शॉर्ट टर्म में पैसे बने। थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग कोर्स ये वन टू वन फिफ्टीन थाउजेंड दिख रहा है। <coughs> होली ऑफर है आपके लिए, ये समझिए कि फिफ्टीन फेब तक। ओके, मैंने यहाँ पर और एक्सटेंड कर दिया, फीस यही रहेगी फिफ्टीन थाउजेंड, क्योंकि एक तारीख से मैंने बढ़ा दी थी सत्रह हजार पाँच सौ, बट पंद्रह तारीख होली है इसलिए मैंने थोड़ा ऑफर दे दिया है। पंद्रह हजार रुपये फीस है, जो भी यहाँ पर आ, सब आ, करना चाहता है कॉन्टैक्ट कर सकता है इन्हीं नंबरों पे। यहाँ पर आपको डिटेल्स सारी शेयर कर दी जाएगी क्या क्या हम सिखा रहे हैं। Fervent Synergies की बात करें तो कंपनी करती क्या है, कंपनी यहाँ देखिए फूड एंड फाइनेंस के बिजनेस में <coughs> सॉरी, इसके अलावा देखिए यूज ये जो कंपनी है pharmaceuticals as well as chemical products import and export का यहाँ पर काम करती है। Okay, solvent APIs, API intermediates में भी ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। एपीआईज क्या होता है, एक्टिव फार्मास्यूटिकल्स इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर होते हैं जो कि काफी यूज होते हैं, तो यहाँ पर उनमें ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी के बारे में और भी जानना ज्यादा जानना चाहते हैं तो एक बार यहाँ पर जाके देख सकते हैं कि कंपनी ऐसा परफॉर्म क्यों कर रही है। अब बात करते हैं कंपनी से रिलेटेड, तो कंपनी का मार्केट कैप की बात करें स्मॉल कैप है, ओके, माइक्रो कैप है इवन 63.4 करोड़ रुपीस के यहाँ पर कंपनी है, बट फायदा देखिए जीरो, DEBT FREE SHARE है, कोई प्लेजिंग नहीं है। इंडस्ट्री का पी 32 का है और ओके एज वेल एज यहाँ पर देखिए बुक वैल्यू 14 की है, उसी के आसपास लगभग ये शेयर ट्रेड कर रहा है। और यहाँ देखिए 52 वीक हाई यही है आज का 22 रुपीज। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें 2015 में ये शेयर <clears throat> लगभग लगभग अस्सी रुपए के आसपास हुआ करता था, अभी 22 तो अगर यहाँ से यहाँ तक भी जाता है तो आपके पैसे कितने हो गए, चार गुना यहाँ पर हो गए। ओके, एज वेल एज यहाँ पर हम बात करते हैं और चीजों की, तो देखिए क्वार्टरली रिजल्ट्स, कंपनी पहले कोविड से पहले अच्छा परफॉर्म कर रही थी, कोविड के बाद बिल्कुल ही कंपनी खत्म होती है नजर आई, but again back to track आती हुई दिखाई दे रही है और तीन करोड़ सत्ताईस लाख का यहाँ पर सेल्स हुई है। और कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए उन्नीस लाख रुपए का है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो घाटे में थे वो प्लस में आ गए हैं। एज वेल एज यहाँ पर देखिए कंपनी जो लगातार घाटा दिख रही थी अब यहाँ पर प्लस में आती हुई दिखाई दे रही है, कुछ लाख का ही प्रॉफिट है बट यहाँ पर प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर हम देखें ईयरली बेसिस पे सेल्स, तो ईयरली बेसिस पे सेल्स कंपनी की ऐसी ही रही है, कुछ ऐसा खास नहीं है इस कंपनी में, बट कंपनी जिस तरीके से परफॉर्म कर रही है और अगर हम बात करें कंपनी के नंबर जो आ रहे हैं, अगर दो चार क्वार्टर के रिजल्ट और ऐसे अच्छे आ जाते हैं तो शेयर यहाँ नहीं रहने वाला, फिर वो अस्सी का टारगेट अचीव होता हुआ नजर आएगा। रिजर्व्स की बात करें तेरह करोड़ रुपए के रिजर्व्स है। ओके, यहाँ पर देखिए एज वेल एज देखिए कोई बोरोइंग नहीं है कंपनी के पास। अगर हम कैश की बात करें तो कंपनी के पास लगभग सत्रह लाख रुपए का कैश भी पड़ा हुआ है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए 73% के शेयर प्रमोटर्स के पास है, मतलब कोविड में 65% के थे, अभी की बात करें 73, तो लगातार हिस्सेदारी बढ़ती हुई नजर आई है और इस क्वार्टर में भी बढ़ी है, तो ये पॉजिटिव सिग्नल है। पब्लिक की बात करें 26% के शेयर यहाँ पर पब्लिक के पास है, बट यहाँ देखिए 20% के शेयर तो बड़े बड़े लोगों ने ले रखे हैं, तो कितने लगभग पाँच छः और सात परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी ही पब्लिक के पास है, तो ये चीजें समझनी है। और छह परसेंट का मतलब क्या है, छह परसेंट का मतलब है यहाँ पर लगभग लगभग छः, अगर हम यहाँ पर बात करें चार करोड़ रुपए के आसपास, चार करोड़ रुपए के आसपास की होल्डिंग बाहर है, फ्री फ्लोट है, और इसे तो कोई भी बड़ा आदमी यहाँ पर लेके इसे घुमा सकता है, फिरा सकता है। तो आप यहाँ पर समझ सकते हो कि शेयर किस तरीके से मूव कर सकता है, जो कि हम यहाँ पर देख भी चुके हैं। अभी चार्ट पे चलेंगे और जानेंगे बहुत सारी चीजों से रिलेटेड, बट उससे पहले चैनल को SCBRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि चीजें यहाँ पर पता चले और यहाँ पर आप सीख सके। अब देखिए शेयर ने 2015 में अगर मैं बात करूं हाई लगाया 95 रुपीज का, उसके बाद चीजें नीचे गिरती हुई नजर आई और अभी ये क्या है, बिल्कुल कंसोलिडेशन पीरियड यहाँ पर नजर आता है। ये वीकली चार्ट था, अब मैं आता हूँ डेली चार्ट पे। तो डेली चार्ट पे अगर हम यहाँ पर निकलते हैं तो आपको पता चलेगा एक लंबा कंसोलिडेशन यहाँ से ये पूरा होता हुआ नजर आया है। और इसने अगर हम बात करें 2020 से पहले जो कंपनी परफॉर्म कर रही थी वो बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं करती हुई नजर आई है। यहाँ पर शेयर अभी भागा था, अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ भागा था पहले, यहाँ पर एक वॉल्यूम मतलब यहाँ पर ये जो भाग रहा है इसका मतलब है कहीं ना कहीं शेयर को खरीदा गया, और जो कि हमें यहाँ पर दिखता भी है कि प्रमोटर्स ने ये हिस्सेदारी तीन परसेंट की बढ़ाई है, तो यही हिस्सेदारी थी। अब उसका थोड़ा सा कंसोलिडेशन के बाद दोबारा भगाते हुए नजर आ रहे हैं, दोबारा एक ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है। और जैसे ही आज का ब्रेक यहाँ पर आज का जो हाई है वो निकलेगा जो कि twenty two rupees, twenty two point zero two है, जैसे ही क्रॉस करता है तो यहाँ पर एक तेजी आएगी जो इसे सबसे पहले 24, उसके बाद 26 और धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ लेके जाती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर छोटा सा स्टॉप लॉस रखिए जब तक इस लाइन के ऊपर है, चीजें अच्छी है, जैसे इस लाइन के नीचे आएगी तो थोड़ी सी गिरावट हो सकती है और मुझे लग रहा है, और अगर ये शेयर थोड़ा सा नीचे आता है तो यहाँ बाइंग कैंडिडेट बनेगा with a small risk, but buying selling की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मेरे पास क्या शेयर है ये नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, बट हाँ क्या मैं ले सकता हूँ तो यहाँ पर देखूंगा, थोड़ा सा टेक्निकल सेटअप देखूंगा और भी दो चार चीजें होती है वो सब चीज यहाँ पर एनालाइज करके उसके बाद यहाँ पर देखा जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को SCBRIBE करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा, कोर्स को ज्वाइन करिएगा, इन नंबरों पे कांटेक्ट करिएगा, WhatsApp group में ऐड होइए और बड़े कम चार्जेस के साथ आपको अच्छे अच्छे शेयर यहाँ पर दिए जाते हैं। So thank you so much, God bless.